भारत माता की नम्मा सबका साथ सबका विकास मंत्रदा स्फूर्तियादा भगवान बस्वेसर अवरीगे नमस्कार गळू बेडगाविया कुंदा मत्तू बेडगाविया जानरा पत्त प्रिती एडू मरिय लागदासी बेडगाविया नन्ना बंदू भगिनियर गे नमस्कार गळू बेडगाविया की जनता का प्यार और आशिरवाद अतुनिया है ये प्यार ये आशिरवाद पाकर हम सब को आपकी सेवा के लिए हमें दिन राप मेहनत करने की प्रिणा मिलती है आपक्या ये आशिरवाद हमारे लिए प्रेरणा शक्ति बन जाता है बेडगावि की धर्ति पराना किसी तिर्थ यात्रा से कम नहीं होता ये कित्तूर की रानी चन्नम्मा और करांती वीर संगोली रायाना की भूमी आए देश आज में इन्हें वीरता और गुलामी के विरुद आवाज उठाने के लिए यात करता है साथियों आज की लड़ाई हो या फिर उसके बार भारत का नवनिर्मार बेड़गावी की महत्वप्ण भूमी का हमेशा रही है आज कल हमारे देश में करनाटका में स्टार्ट अप्स की खुब चर्चा होती है लेकिन एक तरफ से देखे तो बेड़गावी में तो सो साल पहले ही स्टार्ट अप्स की शुरुवात हो गई थी सो साल पहले मैं आपको याद कराने आया हूँ बाबु राव पुसालकर जी ने सो साल पहले यहाँ एक छोटी सी यूनिट की स्थापित के साप्रागी थी तब से बेड़गावी अनेक तरह की इंडुस्ट्री के लिए इतना बड़ा बेज बन गया है बेड़गावी के इसी भूमिका ने डबल इंजिन सरकार इस दशक में और ससक्त करना चाहती है भाई और भेनों आज जिन प्रोजेक्ट का लोकारपणों और सिलान्यास किया गया है उनसे बेड़गावी के विकास में नई गती आएगी सेक्डो करोर रुपिय के प्रोजेक्ट्स कनेक्टिविटी से जुड़े हैं पानी की व्यवस्ता से जुड़े हुए हैं आप सभी को इन सारी विकास की योजनाओं के लिए इस छेत्र की प्रगती का एक मजबूत गती देने के इस अवसर पर मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ आज बेड़गावी से पूरे हिंदुस्तान को भी बेड़ स्वगाद मिली है हिंदुस्तान के हर किसानों को आज करनाटका से जोड़ा है बेड़गावी से जोड़ा है आज यहां से पी-एम किसान सम्मान निधी की एक और किस्त भेजी गई है सिर्फ एक ही बटन दबा कर एक ही क्लिक पर देश के करोड़ों किसानों के बैंक खाते में सोला हजार करोड रुपिये पहुँचे है यहां जो मेरे रायतू बंदू है न वो अपना मोबाइल देखें को तो मैसेज आ गया होगा दुनिया के लोगों को भी अजूबा होता है और इतनी बड़ी रकाम सोला हजार करोड रुपिया पल भर में और कोई बिचोलिया नहीं कोई कटकी कंपनी नहीं कोई करप्शन नहीं सीधा सीधा किसान के खाते में अगर कॉंग्रेस के राज होता तो प्रदान मंत्री कहते थे कॉंग्रेस के केक रुपिया भेटते हैं पंदरा पैसा पुहुचता है अगर आज उन्होंने सोला अजार करोड का सोचा होता तो आप सोचिए बारा तेरा हजार करूर रुपिया कहीं गयव हो गया होता लेकिन ये मोदी की सरकार है पाई पाई आपकी है आपके लिए है मैं करनाट का सहीद पुरे देश के किसान भाई बेहनों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ होली के त्योहार के पहले मेरे किसानों को ये होली की भी शुब कामनाए है भाई और भेनों आज का बदलता हुआ भारत हर बंचित को वरियता देते हुए एक के बाद एक विकास के काम कर रहा है हमारे देश में दसकों तक छोटे किसानों को भी नजर अंदाज किया गया था भारत में असी पचासी प्रतीव सथ छोटे किसान है अब यही छोटे किसान बाजपा सरकार की प्राथपिक्ता में है पी-एम किसान सम्मान निजी के माध्यम से अब तक देश के छोटे किसानों के बैंक खातों में करीब करीब ढाई लाख करोर रुपिये जमा कराए जा चुके हैं आप बोलेंगे कितने किये ढाई लाख करोर कितने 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 डाई लाख करोर रुपिया किसानों के बैंक खातों में जमा हुए इसमें भी पच्चास हजार कडोर रुपिय से ज़्यादा पैसे हमारी जो माताई बैंने किसानी के करती हैं उनके खाते में जमा हुए ये पैसे किसानों की छोटी छोटी जरुरतों को पुरा कर रहे है इन खर्चों के लिए अब उन्हें किसी दूसरे के सामने हाथ नहीं फ्यलाना पड़ता ब्याज खाव लोगों के शरण नहीं जाना पड़ता बहुत उंचा ब्याज देखर के रुपिय नहीं लेने पड़ते साथियों साल 2014 के बाद से देश लगातार क्रिशी में एक सार्थक बनलाव की तरब बढ़ रहा है भाजपा सरकार में हम क्रिशी को आदुनिक्ता से जोड रहे हैं क्रिशी को भविश्य के लिए तैयार कर रहे हैं साल 2014 में जब देश ने हमें सेवा करने का आउसर दिया तो भारत का क्रिशी के लिए बज़ेट यह आकणा याद रखोगे आप लोग याद रखोगे ज़रा जोड से तो बोलिए याद रखोगे देखिये जब हम आए थे 2014 में सेवा के लिए आपने मोका दिया था तब भारत का क्रिशी बज़ेट 25,000 करोर रुपिय था कितना? कितना? इस वार्थ हमारा क्रिशी बज़ेट एक लाग 25,000 करोर रुपिय से ज़्यादा है यानि पांच गुना ज़्यादा बड़ोत्री हुई है ये दिखाता है कि बीजेपी सरकार किसानों को मदद करने के लिए कितनी गंबीर है कितनी सक्रिय है हमने टेक्नोलोजी पर बल दिया जिसका लाग बे किसानों को हो रहा है आप कल्पना कर सकते हैं अगर जनदन बैंक खाते ना होते मुबाइल कनेक्शन न बढ़ता आधार न होता तो क्या ये सब संभव होता क्या हमारी सरकार जादा से जादा किसानों को किसान क्रेडिट कार से भी जोड रही है कोशिच यही है कि किसानों के पास बैंक से मदद पाने की सुभिदा लगाता रहे हमेशा रहे साथियों इस वर्ष का बज़े हमारी खेती की आज की स्थिती के साथ साथ बविश की जरूरतों को भी एड्रेस करता है आज की जरूरत बंदारण की है स्टोरेज की है क्रिशी में आने वाली लागत को कम करने की है छोटे किसानों को संगठित करने की है इसलिए बजेट में सेक्डो नई बंडारन सुविधाये बनाने पर बल दिया गया है इसके साथ साथ सहकरिता के स्तर पर विस्तार करके उसका पर हमने अबुद्पुर्वा फोकस किया है प्राकृति खेती को प्रमोट करने के लिए भी अनेक कदम उठाए गये हैं प्राकृति खेती से किसान की लागत में बहुत कमी आने वाली है नेच्रल खेती में किसानों को सबसे बड़ी समस्या खाद और कितना सब बनाने में आती है अब इसमें किसानों को मदद करने के लिए हजारों सहायता केंदर बनाए जाएंगे किसान की लागत बढाने में केमिकल फर्टिलाजर की भूमी का अधीक होती है अब हमने किसानों के लिए पी एम प्रणाम योजना शुरू की है इसके माध्यम से केमिकल फर्टिलाजर का प्रवक कम करने वाले राज्यों को केंदर से अतिरिक्त मदद मिलेगी भाईयों और बहनों हम देश की क्रशी को बविश्की चुनोतियों को देखते विए हमारी पूरी किसानी ग्रामिन अर्थ बवस्ता इसमें नए प्रान लाने के लिए हम करत निष्टेएं बल दे रहे हैं क्लाइमेट चेंज के कारण कितनी समझ से आ रही है यह हमारा किसाना जनुभव कर रहा है इसलिए अब हमें अपनी पुरानी परंपराओं की ताकत को फिर से याद करना होगा हमारा मोटा अनाच और मैं तो देख रहा था मोटे अनाच की सुन्दरता भी कितनी अच्छी है हमारा मोटा अनाच हर मौसम हर परिस्तित को जिलने में सक्चम है और यह सुपरफूर है मोटा अनाच सुपरफूर है यह अधिक पोशक भी होता है इसलिए इस वर्ष के बजेट में हमने मोटे अनाज को स्री अन्न के रूप में नई पहचान दी है और करना टका तो स्री अन्न के मामले में दुनिया का एक बड़ा कैंद्र और ससक्त कैंद्र है यहां तो स्री अन्न को पहले से ही स्री धानने कहा जाता है अनेक प्रकार के स्री अन्न यहां का किसान उगाता है करना टका की बीजेपी सरकार हमारे मुख्यमंत्री जी के नेत्रुत्व में इसके लिए किसानों को मदद भी देती है मुझे याद है कि रईता बंदू यदुरप्पजी ने स्री अन्नको प्रोट सांन देने के लिए यहां कितना बड़ा भियान चलाया था अब हमें इस स्री अन्नको पुरी दुनिया में पहुँचाना है स्री अन्नको उगाने में लागत भी कम है और पानी भी कम लगता है इसलिए ये छोटे किसानों को डबल बेनिफिट देने वाला है साथियों इस छेत्र में गन्ने की पैदावर खुब होती है भाजपा सरकार ने हमेशा गन्ना किसानों के हितों को सर्वोपरी रखा है इस साल के बजट में भी गन्ना किसानों से जुड़ा एक अहम फैसला लिया गया सुगर कोपरेटिव द्वारा दोजार सोला सत्रा के पहले के गए पेमेंट पर टैक्स में छूट दी गई है और इसे सुगर कोपरेटिव के उपर जो दस हजार करोड रुपिय का बोग था जो यूपिये सरकार उनके सर पे डाल के गई थी उन दस हजार करोड रुपिय का फाइदा ये मेरी सुगर कोपरेटिव को होने वाला है आप सभी को ये भी पता है कि हमारी सरकार इथेनौल के उत्पादन पर कितना जोर दे रही है इथेनौल का उत्पादन बढ़ने से गन्ना किसानों की आई भी बढ़ रही है बीते नव वर्षों में पैट्रोल में इथेनौल की ब्लेंडिंग को बढ़ा कर येड़ प्रतिशत से 10 प्रतिशत किया जा चुका है अब सरकार पैट्रोल में 20 प्रतिशत इथेनौल ब्लेंडिंग का लख लेकर चल रही है जितना ही देश इतिशा में आगे बढ़ेगा उतना ही हमारे गन्ना किसानों को भी फाइदा होगा भाई और बहनों खेती हो इंदस्री हो तूरिजम हो बहतर सिक्षा हो बहतर स्वास्त हो इस सब कोच अच्छी कनेक्टिविटी से और ससक्त होते हैं इसलिए बीते वर्सों में हम करनाटका की कनेक्टिविटी पर बहुत अधिक फोकस कर रहे हैं 2014 से पहले के 5 वर्सों में करनाटका में रेलिवे का बजट कुल मिलाकर 4000 करोर रुपिय था जबकि इस वर्स करनाटका में रेलिवे के लिए साड़े साथ हजार करोर रुपिय रखे गए हैं इस वक्त करनाटका में रेलिवे के लगबग 45,000 करोर रुपिय के प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है आप सोच सकते हैं कि इसके करनाटका में कितने लोगों को रोजगार मिल रहा है बेड़गावी का आदूनेक रेलिवे स्टेशन देखकर हर किसी को अस्टरे भी होता है हर किसी को गर्ब भी होता है इस आदूनेक रेलिवे स्टेशन से यहां सुविदाय तो अधिक हुई है रेलिवे को लेकर भी स्वाज भी बढ़ रहा है ऐसे शांदार स्टेशन पहले लोग विदेशों में ही देखते थे अब भारत में भी ऐसे स्टेशन बन रहे है करनाटका के अनेट स्टेशनों का रिल्वे स्टेशनों का ऐसे ही आधुनिक अवतार में सामने लाया जा रहा है लोगदाग गाडप्रवा लाइन की डबलिंग से अब सफर तेज होगा और सुरक्षित होगा इसी प्रकार जिन नई रेल लाइनों पर आज काम सुरू हुआ है वे भी इस ठेत्र में रेल नेटवर्क को ससक्त करेगी बेड़गावी तो एजुकेशन, हेल और टुरिजम के लियाद से एक बड़ा सेंटर है ऐसे में अच्छी रेल कनेक्टिविटी से इन सेक्टर्स को भी लाब होगा भाई और बैनों, बाजपा की डबल इंजिन सरकार तेज विकास की गारंटी है डबल इंजिन सरकार कैसे काम करती है इसका उदारान जल जीवन मिशन है साल 2019 तक करनाटका के गावों में सिर्फ 25 प्रतिशत परिवारों के पास घर में नल से पानी के लिए कनेक्शन था आज करनाटका में नल से जल की कवरेट डबल इंजिन सरकार के कारां हमारे मुख्यमंत्री जी के सक्रिय प्रयासों के कारां आज कवरेट साथ प्रतिशत से अधिक हो चुकी है यहां बेड़गावी के भी दो लाग से भी कम घरों में नल से जल आता था आज ये संख्या साड़े चार लाग पर पार कर चुकी है हमारी गाउं की बेहनों को पानी के लिए बटकना न पड़े सिर्फ इसी के लिए ही इस बजेट में साथ हजार करोर रुपे दिये गए है भावी और बेहनों बीजेपी सरकार समाच के हर उस छोटे से छोटे वर्क को ससक्त करने में जुटी है जिसकी पहले की सरकारों ने सूध नहीं ली थी बेले गावी तो कारीगरों हस्त सिल्पियों का शहर रहा है ये तो वेनुग्राम यानि बास के गाउं के रुप में मश्यूर रहा है आप याद कीजिए पहले की सरकारों ने लंबे समय तक मास की कटाई पर रोक लगा दी थी हमने कानून बढ़ला और मास की खेती और व्यापार के रास्ते खोल दी है इसका बहुत बड़ा लाब मास का काम करने वाले कलाकारों को हुआ है मास के अलावा यहाँ दूसरे क्राप का काम भी खूब होता है इस मर्थ के बजट में पहली बार ऐसे साथियों के लिए हम पी-म विश्व कर्मा योजना लेकर आए हैं इस योजना से ऐसे सभी साथियों को हर प्रकार की मदद दी जाएगी साथियों आज जब मैं बेड़गा भी आया हूँ तो एक और विश्व पर अपनी बात रखना जरूर चाहूंगा मैं अपको याद दिलाना चाहता हूँ कि कॉंग्रेस किस तरह कर्नाटका से नफरत करती है कर्नाटका के नेताओं का पन कॉंग्रेस की पुरानी संस्कृति का हिस्सा है जिस किसी से भी कॉंग्रेस के परिवार विशेश को दिक्कत होने लगती है उसकी कॉंग्रेस में बेज़जती शुरू कर दी जाती है इत्यास गवा है कि कॉंग्रेस परिवार के आगे एस निजलिंग गपा और विरेंदर पाटिल जी जैसे नेताओं का अपमान कैसा किया गया था हर कर्नाटक के लोग जानते हैं अब एक पर फिर कॉंग्रेस का एक विशेश परिवार के आगे कर्नाटका के एक और नेता का अपमान किया गया है साथियों इसी धर्ती के संतान पचास वर्ष जिनका सौंसद्य ये कार्यकाल रहा है ऐसे स्रिवान मलिकारजुन खरगेजी का मैं बहुत सम्मान करता हूँ उन्होंने जनता की सेवा में अपने से जो कुछ भी हुआ करने का प्रयास किया है लेकिन उस दिन मैं देखकर बहुत दुखी हो गया जब कॉंग्रेस का अभी अधिवेशन चल रहा था चत्रिश गड़ में उस कारकम में सबसे बड़ी आयू के व्यक्ति राजनीती में सबसे सीनियर वहाँ पर खरगेजी मौजूद थे और वो उस पार्टी के दख से दूप थी जो भी सब खड़े थे उन सबको दूप लगना बहुत वाबाविक था लेकिन दूप में वो च्छत्री का सवभाग्यार कॉंग्रेस के सबसे बड़ी आयूवाले सबसे सीनियर कॉंग्रेस के प्रमूख खरगेजी कोई नसिब नहीं हुआ बगल में किसी और के लिए च्छाता लगा लगा था यह पताता है कहने क्यों तो खरगेजी कॉंग्रेस अद्यक्ष है लेकिन कॉंग्रेस में जीतर उनके साथ बरताव होता है वो देखकर पुरी दुनिया देख भी रही है और समझ भी रही है कि रिमोट कंट्रोल किसके हाथ में है परिवार वाग के इसी संकंजे में आद देश की अनेक पार्टिया जखड़ी हुई है इसी सिकंजे से हमें देश को मुक्त कराना है इसलिए कॉंग्रेश जैसे दलों से करनाट के लोगों को भी सतरक रहना है और ये कॉंग्रेश के लोग इतने निरास हो गए है अब तो वो सोते हैं जब तक मोदी जिंदा है उनकी दाल गलने वाली नहीं है और इसलिए सारे आतकर कह रहे है मर्जा मोदी बर्जा बोदी नारे बोल रहे हैं मर्जा मोदी कुछ लोग कपर खोड़ने ने बिजी हो गए है वो कह रहे हैं मोदी तेरी कपर खुड़ेगी मोदी तेरी कपर खुड़ेगी लेकिन देश कह रहा है मोदी तेरा कमल खिलेगा मोदी तेरा कमल खिलेगा साथियों जब सच्ची नियत के साथ काम होता है तब सही विकास होता है डबल इंजिन सरकार की नियत भी सच्ची है और विकास की निष्ठा भी पक्की है इसलिए हमें इस विश्वास को बनाय रखना है करना टका के देश के विकास को गती देने के लिए हमें यूही आगे बढ़ना है सबका प्राया से ही हम देश को विक्सित बनाने के सपने को पूरा कर पाएंगे और मैं आच यहां कारकम में थोड़ा देर से पहुचा हेलिकॉप्टर से पूरे रास्ते पर बेड़ गाउने जो स्वांगत किया है जो आशिरवाद दिये है माताएं, बेहने, बुजूर, बच्चे अभूत पुर्वत रश्य था मैं बेड़ गावी के करना टका के इस प्यार के लिए सर जुका करके उनको प्रणाम करता हूँ सर जुका करके उनका धन्यवाद करता हूँ आज की मेरी करना टका की आत्रा भी विशेथ है क्यों ग्याच्चुबे मैं शिमोगा में था और वहाँ पर एरपूर्ट करनाटका की जनता को सुप्रत करने का मुझे सौभागे बिला लेकिन साथ साथ हमारे वरिष्ट नेता ये दुरुजप्रा जी का जन्मदीन की शुब कामनाए देने का भी मोका मिला और शिवमोगासी यहां आया तो आप सब ने तो कमाली कर दिया ये प्यार ये आशिरवाद मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ बेड़ गावी के मेरे प्यारे भाईयो बहनो करनाटका के मेरे प्यारे भाईयो बहनो मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ ये आप जो मुझे प्यार दे रहे ने आप जो हम सब को आशिरवाद दे रहे न मैं इसे ब्याज समेत लोटाओंगा और करनाटका का विकास करके लोटाओंगा बेड़गावी का विकास करके लोटाओंगा फिर एक मार आपको बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद के लोटाओंगा बारत माता की लोटाओंगा बढ़गाई बारत माता की बहुत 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 थीता है